तपो भंग प्रयत्नः शरत्काल सन्निहितह भूमिर धान्य सम्रुद्ध्या पूर्णा अभवत नदीनाम सरोवरानांच जलम निर्मलम अभवत गगन तले पक्षि समूहो मधोरंगानं अकरोत सुगंधो मारुतह मंदं मंदं प्रावःत दिशह प्रसन्नाह अर्जुनह इंद्रकील प्रवतं प्राप्तह यक्षह उक्तवान अर्जुनह शस्त्रम धृत्वा तपस्याम कुरु तपसो मध्ये विग्णा भवंत्येव तथापी तदनंत्रम कल्यानं भविश्यती अत इंद्रिया चापलं परित्यज शिवस्तव संतापं परिहरतु इंद्रो लोकपालाश्च तपस्सिद्धये सहाया भवंतु एवं आशीर्वादं कृत्वा यक्षह स्वस्थानं गतह अर्जुनह इंद्रकील परवते अवसत्त परवत समीपे गंगा नदी प्रवहती सप्प्रदेशो तीव रमनिय आसीत तथा व्रुक्षा भ्रमरै रावृत्ताह पक्षणो मधुरनादेन कूजन्ती प्रायस्ते अर्जुनाय जयगोशं कुर्वन्तीव तत्र कलहं साह गंगा जले तरंती तदपि दृष्यम बहु मनोहरं एवं रम्यं दृष्यम अर्जुनो दृष्टवान परवतस्य परिसरह प्रशान्तह अर्जुनस तत्र तपस्याम आरब्धवान सर्वानी इंद्रियानी स्वाधीनानी कृतवान कठिनम तपयेव आचरितवान तथापी तपोनुष्ठानेन तेन खेदो नानुभूतः तपसह प्रभावेन तस्य शरीरम उज्वलम अभवत शरीर कांतिही सर्वत्र प्रसृता अर्जुनस्य तपह प्रभावयुतं जातं तत्र वने क्रूर म्रुगा अपी हिंसाकारियं परियत्यजन व्रक्षाह पल्लवै सम्रुद्धा अभवन आकाशह अपी निर्मलह अभवत भूतलम अपी धूलिकन रहितन जातं अर्जुनस्य तपो वैभवेन वनचराणां कष्टन जातं अहार विहारेशु क्लेशोन भूतह ते सर्वे इंद्रसमीपं गताह अर्जुनस्य तपो विचारं तस्मै निवेधितवंतह इदम शुर्त्वा इंद्रो हर्ष्टह किन्तु सह संतोषम न प्रकतितवान सोर्जुनस्य परीक्षाम कर्तुम इष्टवान इंद्रह अर्जुनस्य तपो भंगं कर्तुम अपसरसाम सकाशे उक्तवान कटाक्ष पाताईही अर्जुनस्य वशीकरणं कर्तव्यं शाप भयं मास्तु इति अपसरसह प्रस्थिताह ताह विविधैर भूशनेर विभूशिताह तपो विग्णार्थं ताह उच्चेर वार्तालापं कृतवत्यह हावभावान प्रदर्शितवत्यह किन्तु अर्जुनो न विचलितह सजितेंद्रियह अतस्तासाम चेश्टा विफला जाताह ताह स्वस्थानम प्रतिनिवृत्ताह